हे एवरीवन, आज एक फूड पोस्टर डिज़ाइन करेंगे figma में, जो कि एक स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल है। तो इस वीडियो को पूरा वॉच करो केयरफुली। ओके, चलो क्रिएट करते हैं। सबसे पहले आपको एक न्यू डिज़ाइन फाइल ले लेना है। उसके बाद आप figma का बैकग्राउंड कलर चेंज कर लो ताकि आपको डिज़ाइन का कलर प्रॉपरली दिखे। तो मैं एक ग्रे कलर चूज़ कर लेता हूँ। आप एक फ्रेम सेलेक्ट कर लो। उसके बाद कोई सा एक प्रीसेट चूज़ कर लो। इंस्टाग्राम का मैं पोस्ट ले लेता हूँ। उसके बाद इसका हाइट चेंज कर देते हैं। उसके बाद आप एक आप अपने इस फ्रेम का एक नाम दे दो, कोई सा एक, मैं एक नाम दे देता हूँ। तो अब आप शेप टूल में जाके आप एक इमेज प्लेस कर लो अपना। मैं इमेज प्लेस कर लिया हूँ। उसके बाद प्रॉपरली इसको मूव टूल के नीचे स्केल टूल है, उसको आप लेके इसका साइज छोटा कर लो। प्रॉपरली फ्रेम में आप एडजस्ट कर लो। इसका एंगल रोटेट कर दो लाइक टेन परसेंट। ओके, आप एक रेक्टेंगल शेप ले लो। प्रॉपरली फ्रेम के ऊपर आप इसे प्लेस करो। उसके बाद इस शेप का कलर चेंज कर लेते हैं। मैं इमेज पिक कर लेता हूँ कलर को। ओके, उसके बाद आप इसे फ्रेम में ले आओ। इस इमेज के बैकग्राउंड में बैक में प्लेस कर दो इस तरह से। उसके बाद आप इसे का फ्रेम का कलर चेंज कर दो, ग्रेडियंट कलर ले लेते हैं। उसके बाद आप इसका फिर से इसे आप इमेज से पिक कर लो कलर। मैं इस तरह से पिक कर लेता हूँ।
थोड़ा इसका लाइट सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, हो गया। आप इस इमेज को और शेप को लॉक कर दो ताकि इधर उधर मूव ना हो। आप पेन टूल सेलेक्ट कर लो। आप इसका शैडो क्रिएट कर लेते हैं। आप स्ट्रोक को हाइड कर दो। कलर फिल में जाके इसका कलर फिल कर लो। ग्रेडियंट में जाके आप इसे ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट कर लो। इस साइड में ब्लैक आप इस साइड में ब्लैक दे दो और इस साइड को आप रिड्यू कलर रिड्यूस कर दो लाइक एट्टी परसेंट। उसके बाद इफेक्ट में जाके आप लेयर ब्लर इफेक्ट को जा सेलेक्ट कर लो। उसके बाद प्रॉपर्टी में जाके इसका ब्लर इंक्रीज़ कर दो। इमेज का बैक में इसका साइडों को प्लेस कर देना। टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करके आप एक टेक्स्ट टाइप कर लो। उसके बाद स्केल टूल सेलेक्ट करके का साइज को इंक्रीज़ कर दो, टेक्स्ट का साइज को इंक्रीज़ कर दो। उसके बाद डबल टैप करके आप इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लो। मैं एक ये फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं इस फ़ॉन्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो।
उसके बाद इसका कलर चेंज कर दो, आप इस कलर को ले लो। ओके, उसके बाद स्केल टूल सेलेक्ट करके इसका साइज इंक्रीज़ कर दो टेक्स्ट का। रिसाइज करने के बाद आप इस टेक्स्ट को बैकग्राउंड के साथ ब्लेंड कर दो ता, ताकि प्रॉपर अच्छे से दिखे। तो मैं ब्लेंडिंग मोड चूज़ कर लेता हूँ, जैसे इस तरह से सॉफ्ट लाइट सेलेक्ट कर देते हैं ताकि बैकग्राउंड के साथ अच्छा दिखे। ओके, उसके बाद इस टेक्स्ट को डुप्लीकेट कर लेते हैं। उसके बाद आप दूसरा टेक्स्ट टाइप कर लो। इस टेक्स्ट का साइज को इंक्रीज़ कर देते हैं इस तरह से। इस इमेज का बैक में ले आना है। Okay done. फिर से एक नया टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं इस तरह से। आप इसका फ़ॉन्ट चेंज कर दो, ये वाला फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, उसके बाद टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं फटाफट। इसका साइज को छोटा कर लो इस तरह से। उसके बाद टेक्स्ट को वन परसेंट रोटेट कर दो। ओके, उसके बाद डबल टैप करके इसका कलर चेंज कर लो टेक्स्ट का। मैं इमेज से ही पिक कर लेता हूँ कलर को इस तरह से, ये वाला कलर। ओके डन। उसके बाद इसका लेयर को लॉक कर दो। उसके बाद शेप टूल को सिलेक्ट करके आप एक शेप क्रिएट कर लो इस तरह से। यहाँ पे आप इसका कलर फिल कर लो, ये टेक्स्ट वाला कलर को ले लो। यहाँ पे आप अपना लोगो प्लेस कर सकते हो। यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप फिर से क्रिएट कर लेते हैं इस तरह से। इसका साइज एडजस्ट कर लो इस तरह से। उसके बाद इसका कलर चेंज कर दो, इस ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, उसके बाद शेप के ऊपर डबल डबल टैप करके इसका कॉर्नर को राउंडेड कर दो इस तरह से। सेलेक्ट कर लो दो दो कॉर्नर को। उसके बाद कॉर्नर को राउंडेड कर दो इस तरह से। मैं सिक्सटी परसेंट करता हूँ फिफ्टी परसेंट ले लो। ओके, इस तरह से, ताकि प्रॉपर मॉडर्न टाइप का दिखे। उसके बाद आप टेक्स्ट को डुप्लीकेट कर लो, इस फ्रेम पे प्लेस कर लो, लॉक खोल के डबल टैप करके इसका कलर चेंज कर लो। आप इस कलर को चूज़ कर लो। ओके, उसके बाद इस टेक्स्ट को चेंज कर लो। स्केल टूल में जाके इसका साइज़ को इंक्रीज़ कर दो। ओके, उसके बाद फिर से डुप्लीकेट करके आप आप अपना नंबर ऐड कर दो। आप यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन डालना चाहते हो आप फटाफट टाइप कर लो, मैं टाइप कर लेता हूँ। ओके, इस तरह से। ओके, फिर से आप शेप टूल में जाके आप एक शेप क्रिएट कर लो इस तरह से। उसके बाद फिर डुप्लीकेट करके फिर से यहाँ प्लेस कर दो इस तरह से। आप आप ब्रांड का इसमें यहाँ पे लोगो प्लेस कर लो इमेज इस तरह से। आपको शेप के ऊपर प्रॉपर प्लेस करना होगा ताकि प्रॉपर शेप पे आके प्लेस हो जाए इस तरह से। स्विगी का पी एन जी अवेलेबल है, इसलिए इसको प्रॉपर उसके ऊपर प्लेस करना होगा। उसके बाद शेप का कलर चेंज कर लेते हैं इस तरह से। उसके बाद लाइन में लाइन शेप क्रिएट कर लेते हैं इस तरह से। ओके, ये कलर चूज़ कर लेते हैं, इसका डुप्लीकेट ले लेते हैं, यहाँ पे प्लेस कर देते हैं इस तरह से आपका डिज़ाइन है। उसके बाद आप ये प्रॉपर इस सबको लॉक कर दो ताकि लेयर इधर उधर मूव ना हो। यहाँ पे आप अपना लोगो प्लेस कर लो इस तरह से।
उसके बाद शेप टूल में जाके आप अपना एक इमेज प्लेस कर लो डिज़ाइन के ऊपर। इस इमेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। कर लो। इसको क्रॉप करने के लिए कमांड प्रेस करके रखना होगा ताकि प्रॉपर क्रॉप हो। उसके बाद इसका इफेक्ट सेलेक्ट कर लो। लेयर इफेक्ट में प्रॉपर्टी में जाके आप इसका ब्लर इंक्रीज कर दो, इस तरह से कर लेता हूँ। ओके, रोटेट कर लो। इसके बाद यहाँ प्लेस कर दो। ओके, उसके बाद डुप्लीकेट करके आप यहाँ ले आओ इसे, इसका साइज़ को डिक्रीज़ कर दो इस तरह से, रोटेट कर दो इसको। फिर इसे यहाँ फ्रेम में इसे ले आओ इमेज को ताकि फ्रेम में रहे। ओके, फाइनली आपका डिज़ाइन रेडी है। आप इसे एक्सपोर्ट कर लो। इसका क्वालिटी इंक्रीज़ करने के लिए टू एक्स पे सेट कर लो। उसके बाद पी एन जी सेलेक्ट है, इसे जे पी जी में सेलेक्ट कर दो। उसके बाद इसे एक्सपोर्ट कर दो। ये रहा आपका फाइनल डिज़ाइन। अगर ट्यूटोरियल अच्छा लगा तो कमेंट में बताओ और इस चैनल को सब्सक्राइब करो और भी ट्यूटोरियल्स देखने के लिए। Thanks for watching.